LIC Plan G1 उमंग चलो इसके Features and Conditions देखते हैं Minimum Age at Entry है 90 Days Completed मतलब ये प्लान किसी भी Newborn Baby जिसको 90 दिन पूरे हुए है उसे दे सकते हैं लेकिन 90 दिन पूरे होने चाहिए Maximum Age at Entry है 55 साल मतलब जिनकी उम्र 55 साल हो चुकी है उने हम ये प्लान दे सकते हैं 55 साल और 6 महिन उसके उपर मतलब 56, 7 ऐसे लोगों को हम ये प्लान नहीं दे सकते हैं Maximum Age at Maturity is 100 years ये एक Whole Life Plan है इसका Risk कवर Life Long रहेगा इसलिए इसकी जो Maturity है वो Policy Holder के उम्र के सोवे साल में मिलेगी Policy Term है 100 years minus Age at Entry मतलब 100 साल minus Policy Holder की उम्र अगर Policy Holder की उम्र 25 है तो Policy Term 75 साल की होगी Minimum Age at end of Ppt is 30 years इसका मतलब हमें उम्र के कम से कम 30 साल तक प्रीमियम बरना है मतलब 1 साल के बच्चे को 30 साल प्रीमियम है 5 साल के बच्चे को ठीक प्रीमियम है और 15 साल के बच्चे को कम से कम 15 साल Preemium बरना है उमर के 30 साल तक प्रीमियम भरना ही है उससे कम नहीं और ज्यादा से ज्यादा से ज्यादा सातर साल तक Maximum Age at end of PPT is 70 years neerboard day मतला 50 साल उमर का policy order ज्यादा से ज्यादा 20 नहीं सकता है वह 25 साल या 30 साल की पीटी नहीं ले सकता क। प्रीमियम पेंग टॉम फ्लेक्षिबल नहीं है फिक्सalnız है 15 जाल बीच साल ऑर 30 साल आप 21 चुम्ट का प्रीमियम पेंग टॉम नहीं सकते minimum stacker है दो लाग मतलब आप एक लाग या 75,000 डे सकते कम से कम 200,000 के पालिसी आपको लेनी है maximum podr is low limit अब ज़ितनी बड़ी पालिसी सोच सकते हो उतनी आउसी दे सकती है एक कंपनी को लाइसी ने 4,00,00 करोड का insurance दिया है इसका मतलब अगर claim आता है तो LIC को 4,00,00 करोड देना है अगर उससे भी बड़ी policy आप कर सकते हो तो LIC वह भी कर सकती है दोस्तों LIC में बहुत दम है चलो modes देखते हैं यह PLAN में 4 modes है yearly mode याने साल में एक बार half yearly mode याने साल में दो बार छे मेने के इंटरवल पे कॉर्टरली मोड याने साल में चार बार तीन मेने के इंटरवल पे और मंतली मोड याने हर मैना प्रीमियम कटेगा जो भी प्रीमियम हम भरेंगे उसके उपर हमें इंकम टेक्स का बेनिफिट मिलता है under सेक्शन 80C और जो भी अमाउंट LIC से हमको बिलती है मतलब मैचुरिटी अमाउंट सर्वाविल बेनिफिट अमाउंट या देख्टेम अमाउंट उसके ऊपर हमें गवर्मेंट को एक रुपया टैक्स देना नहीं है चलो बेनिफिट देखते हैं पहला बेनिफिट है मैचुरिटी बेनिफिट फिर आता है लिमिटेड प्रीमियम बेनिफिट प्रीमियम पेमेंट का बेनिफिट उसके बाद आता है डेथ बेनिफिट और फिर आता है राइडर बेनिफिट राइडर बेनिफिट के लिए आपको एक्स्ट्रा प्रीमियम भरना पड़ता है इस प्लान में कुछ special benefits भी है जैसे special surrender value benefit जिसे हम SSV benefit भी बोलते हैं फिर paid up value benefit paid up value benefit मैं अगले वीडियो में बताऊंगा क्योंकि यह बहुत ही जबरदस्त benefit है उसके बाद आता है regular income benefit पहले maturity benefit देखते हैं example के तौर पे age 25 consider किया है जिसका premium paying term है 25 साल और सम अशोड है 10 लाग तो policy होगी age 100 तक इसमें insurance cover 100 साल तक रहेगा इसलिए हम इसे whole life insurance plan भी बोलते हैं अब इसमें premium paying term जो है वह limited है मतलब आपको 100 साल premium नहीं बरना है सिर्फ 25 साल ही premium बरना है मतलब age 50 तक ही आपको premium बरना है अब पहला ही premium बरने पे 10 लाग की policy शुरू हो गई अब आपको आगे 25 साल तक premium बरना है 25 साल का premium बरने के बाद अगले ही साल से survivor benefit शुरू हो जाता है जिसे हम regular income का benefit भी बोल सकते हैं सम अशौर्ड पे हर साल 8 टक का age 100 तक या अगर उससे पहले death होती है तब तक मिलते रहेगा मतलब 10 लाग की policy पे 8% सम अशौर्ड मिलते रहेगा याने 80,000 रुपया हर साल tax free मिलते रहेगा अगर life अशौर्ड 100 साल तक जीवित है तो उन्हें सोवे साल में maturity benefit मिलेगा maturity benefit में summer short प्लस B1 याने premium paying term के दोरांग का bonus जिसे हम B1 बोल सकते हैं और premium paying term के बाद का bonus जिसे हम B2 बोल सकते हैं वो मिलता है प्लस FAB मिलता है कुल मिला के 1,26,85,000 रुपया मिलेगा इसे हम पैसों की बारिश भी बोल सकते हैं चलो calculations देखते हैं basic summer short है 10,00, policy term है 75 साल premium paying term है 25 साल और premium है 40,390 तो पहले तो हमें survival benefit मिलेगा at the rate of 8% of the summer short मतलब 80,000 अगले 50 साल तक मिलेंगे जो है 40,00,000 रुपया उसके बाद हमें मिलता है maturity benefit पहला summer short मिलेगा 10,00, रुपया उसके बाद vested bonus for PPD मिलेगा 11,75,000 फिर vested bonus after PPD after PPD मिलेगा 11,50,000 फिर final additional bonus मिलेगा 93,60,000 तो total maturity जो हमें मिलती है वो है 1,26,000,000 अब ये दोनों benefits का total benefit हमें जो मिलता है पहला 40,000,000 का benefit मिलता है उसके बाद maturity का 1,26,000,000 का benefit मिलता है जो जो total benefit मिलता है वो है 1,66,85,000 इसमें और एक benefit है जिसे हम लोग बोलते है special surrender value benefit इसको हम लोग maturity withdrawal benefit भी बोल सकते हैं मतलब मुझे अगर 100 साल तक नहीं रुखना है मुझे बीच में ही पैसे चाहिए तो मैं वो पैसे withdraw कर सकता हूँ तो मुझे को कितना पैसा मिलेगा तो मेरा जो भी sum assured है उस साल तक का bonus है प्लस FAB है उसका मुझे 90% ही मिलेगा या फिर मैं उसको ऐसे भी बोल सकता हूँ कि अगर मेरी उस साल death होती तो मुझे जो भी amount मिलता उसका 90% ही मिलता मतलब 90% of death benefit post PPT चलो इसे और बहतर तरीके से सम हुआ है at the rate of 8% जो है 80,000 रुपया and he is enjoying this survival benefit for next 25 years that is till age 75. अब policy order बोलता है मुझे policy surrender करनी है तो उस साल policy order को मिलेगा SSV याने special surrender value जो है 90% of summer short plus B1 plus B2 plus FAV जो आता है 55,44,000 उसके बाद policy बंद हो जाती है चलो calculations देखते हैं SSV age है 75 years, summer short मिलेगा 10,000, bonus for PPT मिलेगा 11,75,000, bonus after PPT मिलेगा 5,75,000, final additional bonus मिलेगा 34,10,000, total जो मिलेगा वो है 61,60,000 और इसके उपर 90% special surrender value मिलता है जो आता है 55,44,000 इसका मतलब ये policy में एक तो regular income का benefit मिलेगा फिर whole life cover का benefit मिलेगा फिर maturity का भी benefit मिलेगा और special surrender value का भी benefit मिलेगा अब देखते हैं death benefit scenario 1 death on 20th year मान लेते हैं policy regularly चालू है और death होती है 20th year में naturally तो nominee को मिलता है summer short प्लस 20 साल का bonus प्लस FAB जो आता है 19,75,000 और policy बंद हो जाती है चलो calculations देखते हैं basic summer short है 10,00, premium paying term है 25 साल और death की उम्र है 45 साल मतलब 20 साल में death होते हैं तो nominee को मिलता है summer short जो है 10,00, 20 साल का bonus मिलेगा 9,40,000 और final additional bonus मिलेगा 35,000 So total death benefit जो मिलता है वो है 19,75,000 अब दूसरा scenario देखते हैं जिसमें death होती है on 75th year मतलब premium paying term के बाद death होती है तो क्या मिलता है ये case में हमने ये देखा है कि premium भरा हुआ है premium भरने के बाद survival benefit भी लिया हुआ है और naturally 75th year में policy order की death होती है life a short की death होती है तो nominee को मिलता है एक तो summer short उसके बाद B1 मतलब premium paying term के दौरान का bonus उसके बाद B2 याने premium paying term के बाद का bonus और उसके बाद FAB ये कुल मिला के nominee को मिलेगा 61,60,000 और policy बंद हो जाएगी चलो calculations देखते है death benefit पे कितना मिलेगा एक तो पहला benefit survival benefit का है जो जब उसको जिन्दा थे तब उनको 8% summer short के इसाब से मिला था for 25 years याने maturity premium paying term के बाद 25 साल 80,000 into 25 जो आता है 20 लाग जो लाइफ अशोड ने enjoy किया है उसके बाद death benefit आता है जो nominee को मिलेगा summer short 10 lakhs vested bonus 11,75,000 vested bonus after PPT मतलब bonus जो PPT के बाद भी मिलता है वो है 5,75,000 final additional bonus भी मिलेगा nominee को जो है 34,10,000 so total death benefit जो nominee को मिलता है वो है 61,60,000 so total benefit to the family यह policy के वज़े से होती है एक तो 20 लाग survival benefit का उसके बाद 61,60,000 to the nominee so total benefit is 81,60,000 अब मान लेते हैं कि 20 साल में जो death होती है वो naturally नहीं होती वो accident के वज़े से होती है तो nominee को मिलता है summer short plus death accident benefit जो कि है 10,00,000 plus 20 साल का bonus plus FAB एक कुल मिला के nominee को मिलेगा 29,75,000 और policy बंद हो जाएगी इसका calculation देखते हैं death की उम्र है 45 years nominee को मिलेगा summer short जो है 10,00,000 तो यह DAB मिलेगा जो है 10,00,000 और फिर bonus मिलेगा 20 साल का जो है 9,40,000 final additional bonus भी मिलेगा जो है 35,000 रुपीज सो total death benefit to the nominee is 29,75,000 अब मान लेते हैं दसवे साल में accident होता है लेकिन death नहीं होती disability आती तो nominee को एक तो policy holder को आगे का कोई भी premium नहीं बरना है वो सारा premium जो है वो LIC भरेगी उसके बाद अगले साल से हर साल 10% of summer short मिलेगा अगले 10 साल तक याने पॉलिसी ओल्डर को एक लाफ रुपया मिलते रहेगा अगले 10 साल तक और premium बरने की भी ज़रूरत नहीं है जब premium paying term बंद हो जाएगा उसके बाद पॉलिसी ओल्डर को summer short पे 8% के हिसाब से survival benefit भी मिलेगा जब तक वो जीवित है मतलब 80,000 रुपया उनको जब तक जिन्दा है या age 100 तक मिलते रहेगा मान लेते हैं वो 100 साल तक जीवित हैं तो सोवे साल में उनको maturity benefit भी मिलता है जो है summer short प्लस B1 प्लस B2 प्लस FAB जो आता है एक करोड 26 लाग दोस्तों this is disability benefit जिवन उमंग एक बहुत ही जबरदस्त प्लान है जिसे हम एक बहुत ही बड़ी estate create कर सकते हैं जिसको हमारी आने वाली जनरेशन यूज कर सकती है छोटी-छोटी saving एक बहुत ही बड़ी estate create करती है इसके अलावा maturity के बाद जो survival benefit मिलता है उसे हम tax-free pension के रूप में यूज कर स उनसे जुड़ी है उनके ख्वाबों को पूरा करने के लिए whole life cover भी जरूरी है जब LIC का हो साथ तो फिक्र की क्या बात जिवन उमंग और एक जबरदस्त benefit है पेड़क ल्यू benefit अगले वीडियो में देखते हैं थैंक्यो झाल